छोटे छोटे प्रयास बड़ा परीवर्गतातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी टिप्स जिसे जानकर आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि काश ही बात मुझे पहले पता होती किसी भी काम को कमپलीट करने के लिए real motivation की अवशक्ता होती है और एक बार motivate हो जाने के लिए आप उस काम को करने के लिए तयार होते हैं आप ये ज़रूर जानना चाहोगे कि life में पैसा कितना महत्वपून है और हमें से हर व्यक्ति अच्छे से जानता है कि life में पैसा बहुत महत्वपून है life में बड़ा बनना है तो पैसा चाहिए आगे बढ़ना है सब यही सोचते हैं कि काश मेरे पास इतना पैसा होता कि मेरे पास बंगला होता गाड़ी होती और एक ऐसा अच्छा बिजनस होता जो खूब चले लगातार चले और चलता रहे आज भारत में 80 पृतिशत युवा बिजनस करना चाहते हैं पर उनके पास बिजनस का स्टार्ट अप करने के लिए बिल्कुल भी पैसा नहीं होता ये बात सच है कि बिजनस को शुरू करने के लिए पैसा जुरूरी होता है लेकिन आप बिना पैसे के भी बिजनस शुरू कर सकते हैं हर काम पैसे से नहीं होता आप देखेंगे तो जो व्यक्ति जितना ज़्यादा सफल है जितना ज़्यादा बड़ा बिजनसमेन है उसने कही न कहीं कभी न कभी वो जीरो से हीरो बना है उसने जीरो से बिजनस शुरू किया और एक बहुत बड़ा कीरती मन स्थापित किया और मैं एक real example हूँ और आप जानते हैं कि मैं केवल अपने experience की वही बात share करता हूँ जो practically अपनी company में implement करता हूँ एक चीज मैं आपको और बताना चाहता हूँ जो आप भली भाती जानते हैं कि जंगल में सबसे बड़ा जानवर जो होता है वो हाथी होता है सबसे उचा जानवर जिरा और वहीं अगर चतुराई की बात करें तो सबसे चतूर लोम्री होती है लेकिन तेजी की बात करें तेज रहनी की बात करें रफतार की बात करें तो चीता, इसके बावजूद भी जंगल का जो राजा होता है, वो शेर होता है, क्योंकि शेर के अंदर वो confidence होता है, उसकी चाल में एक अलगी बहदुरी दिखाई देती है, शेर हर वक्त, हर प्राणी के अंदर अपना एक शिकार देखता है, उसे पता होता है, no risk, no gain, और इ दुनिया के प्रतियक प्राणी में, प्रतियक व्यक्ती में एक client नजर आना चाहिए, आपको ये महसूस होना चाहिए, किस व्यक्ती के साथ मैं business किस तरह से कर सकता हूँ, शेर को सब कुछ आसान लगता है, उसी तरह businessman का दिमाग इस तरह का होना चाहिए, कि उसे हमेशा ये महसूस हो, कि जो मैं सोचता हूँ, वो मैं कर सकता हूँ, मैं आपको एक real example बताता हूँ, जिन में सिर्फ दिमाग लगाया, थोड़ा से trick लगाया, और काम करना शुरू किया, और निरंतर आगे बढ़ता चला गया, business में scalability अगर हो, अगर किसी भी business में scalability है, तो इस business को बह बहुत सारे माध्यम से scale किया जा सकता है, वहीं आप बहुत सारे लोगों के साथ collaboration करके भी अपने business को scale up कर सकते हैं, partnership के माध्यम से कर सकते हैं, investors द्वारा लगाए गई पूंजी से भी अपने व्यापार को scalable कर सकते हैं, friends आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं, कि Apple gadgets and electronics company हैं, वो अपना खुद कोई भी product नहीं बनाते, Apple जैसी company Foxconn से सारा material खरीती हैं, क्योंकि Apple के सारे के सारे product designed in California है, assembled in China है and all the parts are provided by the Foxconn, लेकि उसके बावजूद भी वो दुनिया के सबसे number one company बन गई, दूसरा example Facebook है, Facebook एक ऐसी user friendly website है, जिसके founder Mark Zuckerberg है, Mark Zuckerberg में एक ऐसी website बनाई, जो बहुत जादा user friendly है, और user friendly होने की वज़ा से Facebook को बहुत अदिक काम Facebook पर नहीं करना होता, उन्हें तो केवल उस site को maintenance के रूप में, उसको regular maintain करना होता है, जो user है, वही इस website पर videos, photos, images, content, text, post करते रहते हैं, जिसकी वज़ा से बहुत बढ़ा data bank Facebook पर आ गया, बहुत सारे लोग उसके friendly user बन गए, और आगर आप देखें, तो हिंदुस्तान में जितनी जंशंख्या हमारे देश की है, उससे जादा Facebook के active user हैं, जिसकी वज़ा से बहुत सारे लोग अपने product, अपनी services को advertise करने के लिए Facebook को पैसा देना लगे, और Facebook की income ही केवल लोगों से advertisement के माध्यम से पैसा कमाने की हैं, इसके लावा बहुत सारे ऐसे example हैं, जैसे ओला जिनकी अपनी खुद की कोई कार नहीं है, लेकिन उसके बाद भी बहुत बड़ी company बन गई, जो taxi services पो वाइड करती हैं, ओला, Uber, ऐसे बहुत सारे example हैं, इसके लावे एक example में आपको और बताता हूं, redbus.in, जिसका जिक्र मै अपनी पिछली वीडियो में किया है, अगर आप redbus.in से related जो भी information चाहते हैं, तो i button पर click करके आप मेरी वो video वो detail देख सकते हैं, जो आपको बहुत बड़ी information देगी, अगर हम list लेकर बैठें, तो हजारों ऐसे example हैं, जिनसे हम यह चीज समझ सकते हैं, जिनका अपना कोई product नहीं है, वो केवल service provider है, या first party to third party के साथ मिलकर काम करते हैं, privago.com, makemytrip.com, OYO, यात्रा, मंत्रा, ऐसी बहुत सारे site जो केवल services provide करने का काम करते हैं, और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जानकारी को पहुँचाने का काम करते हैं, बिना पैसे के भी business किया जा सकता है इसी तरह कोई भी व्यक्ति अगर अपना business शुरू करना चाता है, तो कोशिश करें कि कम से कम investment में जादा से जादा return आए, जैसे third party related business, बहुत सारे लोग third party related material supply का का काम करते हैं, एक व्यक्ति से material लेते हैं और दूसरे को provide करते हैं, ऐसे बहुत सारे example हैं, जैसे इंडिया म इंडिया मार डाट कॉम, एक्सपोर्टरस इंडिया डाट कॉम और चाइना में अलीबाबा डाट कॉम, जिनका अपना कोई business नहीं है, वो किवल buyer, seller, importer और एक्सपोर्टर को यह सुविदा परदान करते हैं, जहां वो आपस में एक दूसरे के साथ transaction कर सकते हैं, इसके अला जो एक से लेकर दूसरे व्यक्ति तक support प्रोवाइड करते हैं, और उनकी earning उन लोगों से होती है, आप खुद की website बना कर भी आज affiliate marketing के माध्यम से, blog writing के माध्यम से, content writing के माध्यम से, और इसके अलावा YouTube channel बना कर भी बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे काम है जहाँ पर investment या तो zero होती है, या बिलकुल ना के बराबर होती है, और income अगर देखा जाए, तो बहुत बड़ी और अच्छी income आप आसानी से generate कर सकते हैं, यदि आपके पास कोई अच्छा business idea है, तो आप investors के साथ को allocation करके, और अपने business को दूसरे लोगों के साथ share करके भी बहुत बड़ा business कर सकते हैं, startup funding लेकर भी आप अपने business को establish कर सकते हैं, और startup funding से related बहुत सारे videos, जैसे investors कैसे ढूंडे, investors के लिए proposal कैसे design करें, और proposal design करने के बाद meeting में उसको कैसे represent करें, ये सारी informative video मेरे YouTube चैनल पर आप देख सकते हैं, उसके लाबाब बिजनस करने के लिए सिर्फ पैसा नहीं, दिमाग के जरुत होती है, यदि आप अपने दिमाग का सही तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं, तो आप बहुत ही छोटों निवेश में, या ना के बराबर निवेश में, बहुत बड़ा व्यापार कर सकते हैं, हर कोई, हर चीज नहीं कर सकता, लेकिन हर व्यक्ति कोई ना कोई एक काम जरूर बहुत अच्छे से खर सकता है। जरूरत है तो केवल अपनी आत्मशक्ति को जगाने की। इसलिए मेरी कविता है कि ठान कर देखो हृदय में काम कोई मुश्किल नहीं। अगर आपने अपने पैशन को प्रोफेशन में बदलने का निर्णै कर लिया, तो मैं दावा करता हूँ कि जीवन में आपको हर वो सफलता प्राप्त होगी, जिसे पाने का हक आपको है, जिसे पाने के बारे में जोष, जस्वा और जुनून आपके मन में है। के साथ WhatsApp और Facebook पर इस वीडियो को जरूर शेयर करें। Friends, मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनर भविश्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत!